नमस्कार मैः क्रैशन सोनी मेरे चैनल पर आपका स्वागत करती हूं आज हम बनाने जा रहे हैं मीठी लस् outright और मीठी लस्थी बनाने के लिए यहां मैंने एक कटोरी मलाई वाला दही लिया है यह तीन चार काजु लिये हैं और दो बदाम लिये हैं और ये दो छोटे चम्मच मेने चीनी ली है, ये थोड़ा सा पानी जो हम लस्ती के अंदर एड़ करेंगे, हम मैं लस्ती बना लेती हूँ, हम आदा धाई धाई इसके अंदर डाल देंगे, आदा डाल देंगे, ये देखिए इतना सधाई मेने रख लिया है, क्योंकि इसमें अच्छे मलाई है, हम इसे बाद में डालेंगे, मैं इसमें चीनी डाल कर अच्छे से फेट लेते हूँ, हमारी चीनी अच्छे से गुलने पर हम इसे खटा लेंगे, अब मैं चीनी को थोड़ा से फेट लोगे, ताकि हमारी चीनी जो नीचे बैठ गई वो अच्छे से ओपर आ जाए देखिए हमारी चीनी अच्छे से गुल चुकी है अब मैं इसके अंदर ये मलाई डाल दूँगी और इसे हमें चम से फेट लूए इस तरह चम से फेट लूँगी अब मैं हमारी लस्ती इसमें डाल दूँगी मैंने एक ग्लास लस्ती बने ये देखिए इसके उपर अच्छे से मलाई आ रही है अब मैं इसके अंदर एक टुकडा बरप का डाल दूँगी अगर आपको चीनी कम पसंद हो तो आप चीनी कम खा सकते हैं कम डाल लीजी इसके अ कि देखिए मैंने एक टुकडा बरप का डाल दिया अब हम अमारे काजू और बदाम पिस्ता डालेंगे और ये बिल्कुल तैयार हो गई हमारी मीठी लस्ती हमारी लस्ती में पानी आप कमी डाली है मैंने पानी बिल्कुल थोड़ा सा डाला है इसमें से आदा पानी डाला ह और मेरे चैनल मेहंदर सोनी को सस्क्राइब कीजिए और लाइक कीजिए ठेंक्यू